आज हम उसके बारे में बात करते हैं तो जब भी कोई close structure बनता है जो कि किस्ता से बनता है कि जब एक पर लित एक दूसरे के साथ जोईन होते हैं जब प्रिस्शं के बनके अ पी solid में वो तीन तरह से होती है जिसके बारे में आप और इडी उसको जानते हैं एक तो one dimension में होगी two dimension में होगी या फिर three dimension में होगी two dimension में जो atoms अरेंज होते हैं वो यहां तो square close packing बनाते हैं या पिर वो hexagonal close packing बनाते हैं square close packing जो है वो आपकी यह left side पर आप देख सकते हैं और hexagonal packing जो है वो आपकी right side पर तो जो square close packing होती है या फिर hexagonal close packing आप इसमें देखें कि जो atoms अब एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं तो इनके दरम्यान में empty spaces बन रहे हैं इनके जो एक ट्राइंगल की तरह की शकल है तो इसकी वज़े से हम इसको triangular voids कहते हैं अगर इन पहली वाली लियर में जो आप देखें तो यह अपवर्ड है और जो दूसरे वाली लियर में यह जो वाइट से हैं यानिकि यह जो empty spaces इनकी जो डार्यक्शन है वह डाउनवर्ड है तो इसको हम यह कहेंगे कि पहली एक रो में जो उसका यह उनावाइक्शन है वो जो आपर्डेक्शन में और दूसरी रो में उसकी जो he roman डार्यक्शन में तो इस तरह कि जो आप कहलो कि वाइट वाइट सबहुं तो इसको हम हम ट्राइंग वहट से ईंगे इंड़ु डामेंशन तो उसमें जो free space होती है, वो 26% होती है, तो यह जो free space है या यह vacant space है, इसको हम कहेंगे interstitial voids, जब हम 3D में उसके बात करते हैं. Interstitial voids को जब हम 3D में देखते हैं, तो उसके 2 types हैं, एक है tetrahedral voids और एक है octahedral voids. Tetrahedral voids को समझने के लिए हम consider करते हैं कि हमारे पास एक layer है और उसके अंदर इस्ता से 2 atoms जो है, placed है, और तीसरा atom जो है, वो इस्ता से placed है, कि इसके तरम्यान में जो voids बन रहा है, वो एक triangular voids बन रहा है. अब अगर जो हमारे पास fourth atom है, वो अगर इस वाले voids के उपर लाए करें, यनि कि जो पहले वाली layer थी, उसके में जो voids था, जो दूसरे वाली layer में, अगर एक atom इस तरह से उस वाले voids के उपर लाए कर रहा है, तो क्या है कि जो जो एक basically पहले वाली लियर का जो एक atom है वो basically touch कर रहा है three atoms of the force layer या आप यूँ समझ ले कि जो दूसरे वाली लियर का ये जो atom था वो touch कर रहा है विद था three atoms of the force layer तो अब अगर हम इनको join करें इनके centers को यानि कि by joining the centers of these four spheres तो हमारे पास जो शकल बनती है वो एक tetrahedral शकल बनती है यहां से आप देख सकते हैं again वोई picture है और इसको show हो रहा है यहां पर कि जो दर्मयान में यह tetrahedral void है और यह जब इसके उस यह वाला जब atom इसके उपर place करेगा तो उस तरह की जो situation होगी और जब हम इनके centers को यानि कि इन atoms के centers को join करेंगे तो हमारे पास एक tetrahedral शकल बनती है तो इसको हम कहेंगे tetrahedral void अब हम octahedral void देखते हैं इसे तरह से octahedral void को भी समझने के लिए हम consider करते हैं कि यह एक हमार पास layer है atom की जिसके अंदर atoms इस तरह से तीन जो है वो एक layer में arranged है और उसके तर्मयान में यह एक triangular void बनारे अब अगर जो second layer की अाटम से वह से तरह से arranged है के जो जो पहली वाली यह थी और उसके उसका जो ड्रन वाट था और जो दूसरे वाली लियर है उसका वह triangular by वाट की अउपर लाए-कर तो इस तरह का जो वाइट बनता है वो बैसिकली इंख्लोज होगा वाइस इंख्लोज हो रहा है तो जो वेकंड स्पेसिस बन रही है वाइक कम्माइनिंग दे ट्रामिल वाइट फॉर्स लियर and that of the second layer उसको हम कहेंगे octahedral void जब भामने combine करें तो इसना की शकल बनेंगे तो यह octahedral शकल है इस बज़े सह में इसे कहेंगे it's an octahedral void तो जो number of आप लुकेले के जो number of octahedral voids बनेंगे किसी भी unit cell में तो वो हमेशा equal होंगे to the number of the atoms of the unit cell, octahedral voids का number भी वही होगा जो number of the atoms per unit cell है, लेकिन इसके opposite अगर हम tetrahedral voids को देखते हैं, तो tetrahedral voids का जो number है वो basically equal होते है two times the number of the atoms per unit cell.